हर्याना की राजनीती में कुछ समय पहले एक चमतकार हुआ और चमतकार वो ये था कि एक सज्जन इनके पास खुद की वोट भी नहीं थी वो हर्याना से राजय सभा के उमिद्वार बने चुनाव जीते निर्दलिय उमिद्वार के तोर पे और इत्फाक से वो आपके स्पू ही एक निर्दलिय उमिद्वार के तोर पर चुनाव लड़ा था परंतु दूसरी पार्टियों ने जिनमें भाजपा जेजेपी दोनों का समर्थन हासे था और दोनों पार्टियों की सिग्निफिकेंट प्रेजन्स है असेमली में दूसरी तरह कॉंग्रस का उमिद्वार थ था कॉंग्रस के 31 मले थे और हम सब जानते हैं कि राजसवा में जो मैंबर चुनके जाता है उसका कार्या अपनी स्टेट इस रिप्रेजेंटिंग दे स्टेट इन राजसवा उसका कार्या यह होता है कि अपने प्रदेश के मुद्दों को लेकर वो राजसवा में उठाए लेकिन जो दूसरा उमीदवार था मैं समझता हूँ वो ना तो हर्याना का था ना ही हर्याना के मुद्दों को समझ सकता था इस वज़ाए से शायद उसको काम्या भी नहीं मिली लेकिन यह एक एहम बात है कि इस चुनाब में जितनी भी राजनीतिक प्लिटिकल पार्टिया थी उन सबका वोट कार्तिक को मिला जज़ब ज़ाजपा का अने लो का भाजपा के वोट मिले निर्दिया निर्दिया सारे मिले और और भी जो पार्टि थी उसका भी मिला और कॉंग्रेस का वोट भी मिला तो कहीं न कहीं मुझे लगता है कि इस बात का लोगों के मन में भावना थी कि शायद वो जो दूसरा उमीदवार है कि वो जस्टिफाई नहीं कर पाएगा अपनी पूजेशन को और दूसरा जिन लोगों ने कार्टिक शर्मा को वोट दिया है कि उन्होंने अपना विचार और विश्वाश इसमें प्रगट किया है और उसे इस पे पूरा उतरना चाहिए से जब यह नामंकन पत्र दाकिल किया गया राजय सबस्ट चुनाओ का तब आप कितने आश्रोस थे कि यह जीत होगी क्योंकि पूरा समर्थन संक्या बल के इसाब से आपके पास नहीं था उसमें सब्सक्राइब कार्तिक जी ने नामंकन पत्र दाकिल किया तो तब आप कितने जीत के लिए आश्रोस थे कि यह जीत होगी क्योंकि संक्या बल और जो समीकन है वो तो दिरे दिरे राजनीते में बंते बिगड़ते रहते हैं किस का पारतिक जी काई जब उन्होंने नामंकन स्थी ने पत्र दाकिल किया तब आप जीत के लिए कितने आश्रोस थे कि माफ करना मुझे decisively पूरा इसपर नहीं हो रहा कि आप स्वाल किया है कि सब्सादे मेरा सवाल यह कि जब नामंकन पत्र ड़ु के लिए दाकिल किया गया तो आप जीत के लिए कितने आश्वस्त थे कि मैं उन भी अक्तियों में नहीं हूं जो चुनाब लड़ते हैं और यह सूचतें के हार जाएंगे मैं अश्वस्त था कि हम जीतेंगे और इसी धारना के साथ कार्थिक ने अपने नामकन पत्र भरे और जितने MLS की विदाइकों की जरूरत थी उन्होंने कार्थिक को पर्पोस किया और मुझे पूरी उमीद नहीं बलके विश्वाश था कि ये गलत फैसला जो हुआ है कांग्रस की तरफ से उसका खम्याजा उनको भूगतना पड़ेगा और कार्थिक जीतेंगे सरा भर्याना में गरीबों की आवाज उठाते रहे हैं एक आपने सर एक बड़ा मुद्धा उठाया था उसमें ये था कि ब्राह्मन समेत कई अन्य जात्कियों के लिए आपने आर्थिक आधार प्यारक्षन की एक मुद्धा उठाया और उसको अंजाम तक पहुंचाया लड़ाई लड़ी अब इसकी क्या स्थिति हैं देखे हमें इसको गहराई से समझना पड़ेगा समें बदल रहा है प्रस्तितियां बदल रही गरीबी रेखा के नीचे बहुत से ऐसे लोग हैं जो जन्रल क्लास के साथ सम्मान देता हैं उनका कोई कसूर नहीं उनके परिवार में जमीन नहीं है उनके परिवार में कोई खेती नहीं है कोई घर में बच्चा सरकारी नौकरी में नहीं है घर में खाने के सादन नहीं है जिससे के परिवार अपना पालन कर सके ऐसी स्थिति में सरकार का फर्स बनता है कि उनके बारे में भी सोचा जाए ताकि उनको भी नौकरी मिल सके इसी को सामने रखते हुए यह मुहिम चलाई गई थी यह किसी एक समाज के लिए नहीं थी इसमें कई समाज के उन व्यक्तियों के लिए जो व्यक्ति कमजोर हैं कमजोर से भी कमजोर हैं उनके बारे में सोचा गया कि उनके घर में भी मौका मिलना चाहिए के उनके परिवारों के बीच में से कुछ आरक्षन हो जिसके जरीए उनके बच्चों को नौकरी मिल सेके और ऐसा हुआए ही दासब अरूण बच्चों को नौकरीया मिली। और वह कोटमें भी लोग गये उसके 아니고 पी आई केंदर की सरकार ने अडाप्ट किया उसको पूरे देश में लागू किया और आज वो पूरे देश में लागू है आज पूरे देश में उन व्यक्तियों को जिनकी आए बहुत कम है जिनके पास सादन नहीं है और वो गरीब से गरीब वाली कैटगरी में आते हैं गरीबी करी मिले उसके लिए दस प्रदिशत और अरक्षन रखा गया है लेकिन एक बात मैं स्पष्ट करना चाहता हूं कि पहले कानून में भी और अब जो केंदर ने कानून बनाया है किसी भी दूसरे व्यक्ति के अधिकारों के उपर असर नहीं पड़ा है ना OBC के ना BC के ना SC के न उनके उपर किसी किसम का असर नहीं है यह within the general category this 10% of reservation is within the general category quota उसी में से है तो किसी को इसका नुकसान नहीं है सर आपने एक लड़ाई ओ लड़ी और मैं अभी फर्याना के संदर्व में कहूंगा कि यहां भी इसकी इंप्लीमेंटेशन पिछले कुछ बच्चों में बहुत अच्छे ढंक से हुई है काफी बच्चों को नौकरिया मिली है लेकिन जब यह स्टेट का कानून जब केंदर के कानून में परवर्तित हुआ उस वक्त कुछ बच्चे जिनको सेलेक्शन हो चुकी है इसकी तरफ कर रही है मेरी यह गुजारिश है कि उनका कोई कसूर नहीं है वो अंडरे अंडरे प्रॉसेस अफ लॉज्ट हो चुके हैं उनको जुरूर उनको जुरूर मिल जाने चाहिए जी दन्यावाए एक सर्ण आपने एक मुद्धा और उठाया था वो बूटी मारो दोलादारों को उनकी जमीन का मालीकाना हक देने का अब उसकी क्या स्थितिया सर्थ यह दोलीदार और बूटी मारों को जो जमीन का मालिका नाख दिला यह एक बहुत परानी लोगों की इच्छा थी अगर आप तो समझते होंगे लेकर फिर भी मैं उस आखी करूंगा कि आपको बताने की कोशिश करो कि यह वो लोग हैं जिनको उनकी सेवाओं के उपलक्ष में किसी जमाने में हो सकता है दो सो साल पहले हो सकता है सौ साल पहले हो सकता है उससे भी ज्यादा पहले उनकी सेवाओं के उपलक्ष में जो सेवाओं वो सुसाइटी की समाज की करते थे बहले ही वो धौली दार थे ब وبندت है जो सेवा वो करते थे समाज की उसके बदले में जहातो एंतो कुछ लोग जो धि हरी व clerk थी थे जमन के ज्यादा जमीन के मालक थे जा फिर समाज के वो हिस्से जा पर रूप में गाउं के लोग, गाउं का गाउं उनको कुछ दान में देते थे, यह जो जमीन है, हम आपको दे रहे हैं, ताकि आप अपना इसके उपर गुजारा कर सकें. खीती कर सकें, जा रहने को मकान बना सकें, तो बड़ी देड़ से चला आ रहा था, वो जमीन जो थी, उन के नाम थी लेकिन रेवन्यू रिकार्ड में वो जमीन की मलकियत उनके नाम नहीं थी तो वह मलक ती मलकियत को उनके नाम करने के लिए फैसला लिया गया था कि ये इनको दी जाए और मैं समझता हूं एक बड़ा अच्छा फैसला था और अभी मुक्वंत रीजिने पिछले कर बीस पचीस अजार परिवार ऐसे हैं जिनको इसका फाइदा मिला है तो जमीन तो नहीं कि थी एक वर हमने दान में दे दी और दान में देने के बाद वो सौ साल से उसके उपर काश्ट कर रहे हैं और फिर वो उसके उपर उनका घर बना हुआ है उसकी गरदारी उनके नाम ह मकार बढरत गपर्वा सकते थे अच्छा कानून था और लोगों को फाइदा हुआ है जी सर एक इशू चंडिगड एरपोर्ट का है Uब चंडिगड का एरपोर्ट चंडिगड का भोकर भी चंडिगड का नहीर है अब यह मुंवाली एरपोर्ट हो गया है यह तो मैं समझ कि अच्छा बहुंट था यहां चंदीगड़ में हर्याना के लोग पंचगुला के लोग चंदीगड़ के लोग असानी से वहां एर्पूर्ट पे जा के अपनी फ्लाइट पकड़ते थे अब एक घंटा लगता है और उस एयरपोर्ट के लिए हर्याना सरकार ने चार सो कुछ रुफे चार सो क्रोड से उपर पैसे दिये यह पहली बार हुआ है कि पैसे भी दिये और एयरपोर्ट भी चला गया और हमें असुवदा भी हुई तो अगर ऐसा ही था तो एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है एक नेशनल एयरपोर्ट है डिमेस्टिक एयरपोर्ट है डिमेस्टिक एयरपोर्ट यहां हो सकता था इंटरनेशनल एयरपोर्ट वहां हो सकता क्योंकि यह ऐसा नहीं है कि एयरपोर्ट नमा बना है जी एयरपोर्ट में दिक्कत है ये तो एरपोर्ट की बात है हमें कई दिनों से देख रहा था कि हर्याना सरकार ने क्योंकि स्पीकर साथ बैठे हैं ये जानते हैं कि हमारा जो विदानसभा है खुशकसिती से मैं भी एक दो वार वहां मेंबर बन चुका हूँ और मैंने भी देखा है कि छोटी है और मैंने दोनों देखी है और मैंने पज़ाब विदानसभा का मेंबर भी रहा हूँ तो उसको भी देखा है और हर्याना विदानसभा का मेंबर भी लेकिन उसमें अंतर ब के लिए जो कोशिश की उसमें दसे कट जमीन के लिए भी इतनी मत्था पच्ची हो रही है मैं जो समझ नहीं आ रहा कि पंजाब कभी बोलता है कि नहीं देनी है ये जमीन जो है ये चंदी कट का जो एरिया है ये श्याक कमेंशन के हिसाब से हर्याना का एरिया है मिलना ये दासेकड के बदले में हर्याना में ले सकते हैं अबला तो ये भी कोई बात नहीं है कि उसके लिए कोई मुआपजा लिया जाए जाए उसके बदले में जमीन ली जाए ये एक ऐसा मुद्दा है जिसको बड़ी जल्दी से सोचना चाहिए गहराई से सोचना चाहिए कि हर् जो चंदीगड पे है वो है और रहेगा ऐसर केंदर में काफी लंबे समय तरेंदर मोधी जी प्रधान मंत्री के पत्भी आसी ने आप उनके अब तक के कारिकाल को किस तरह से दिखते देखे मैं प्रधान मंत्री जी के कारिकाल के बारे में तिपनी करना तो मैं नहीं समझता कि कोई बहुत भात है लेकिन इतना है कि पिछले नौ रशक्षों में के इंदर में जब सरकार बनी है यह एक तो यह बहुत देर के बाद काफी stable government बनी है जब stable government बनती है तो उसके नतीजे अच्छे निकलते हैं इंटरनेशनली और नेशनली आप वो जो योजनाएं लेकर चलते हैं उन योजनाओं को क्रियानवित कर सकते हैं मैं इसमें लंबी वहस में नहीं जा रहा हूं मैं इतना कह सकता हूं कि मोदी जी के बरधान मंत्री बनने के बाद 2020 में और 2019 के एंड में जब कोविन का कहर इस देश में आया तो बड़े ही अच्छे ढंग से उन्होंने उसको हैंडल किया ना उस बिमारी से ही ना सिरह उस बिमारी से लड़ने की क्षमता नहीं पैदा की बलके देश में उन लोगों को उन गरीब परिवारों को जो परिवार उन दिनों में इस बिमारी की वज़ा से निश्क्रिय हो गए उनके परिवारों को मतवातर लगातार करोणों परिवारों को अनाज दे कर उनके खाने पीने का इंतजाम किया जो आज तक चल रहा है यह दुनिया में एक पहला मौका है पहली बार है कि इतने बड़े सतर पर फूड खुराक अन की जो अनुदान है जा अन का जो लोगों में वित्रन है क्योंकि वो जुरूरत बंद है वो इतने बड़े स्केल पर दुनिया में कहीं नहीं हुआ दूसरा जब कभी बाहर जाते हैं यह वैसे भी आज देश की जो स्थिती है इंटरनेशनली जो हमारी फॉरंड पॉलसी है वो भले ही विजब इस यूक्रियन रशीन वार हो यह विजब इस इंडो पैस्पिक रिजन की हो यहां फिर वेस्टरन कंट्रीज के साथ हो चाइना के साथ हो यहां फिर जो हमेशा से चलती आ रही पाकिस्तान के साथ हो उसमें काफी सुधार है हमें इंडियन कहलाने पर गर्व मैसूस होता है हम यह मैसूस करते हैं कि आज हिंदोस्तान का हर नागरिक सर उंचा करके चल सकता है और कह सकता है कि मैं भारती हूँ और भारत की अपनी निश्पक्ष नीती है और हम किसी के आगे जुकते नहीं है किसी को जुकाने के कोशिश नहीं करते हैं हम अपने देश की रक्षा के लिए देश की सुरक्षा के लिए भलिदान दे सकते हैं ऐसा एक वातावरन मोदी जी ने पैदा किया है जो सब के लिए और खास तोर पे आज के लोगों के लिए एक उधारन है जी सर हाली में कॉंग्रेस के नेता रहुल जी को कोड का अधेश हुआ और फिर लोगसबार स्पीकर ने उनकी सदसेता निरस्त कर दी तो इस पर आपकी क्या प्रतिकरिया रहुल जी का देखे ये एक कानूनी प्रक्रिया है अब हम इसको राजनीती करन करेंगे तो ठीक नहीं है इसमें राजनीती इन्वार्ड नहीं है एक कानून के तहट कोई मुकदमा चलता है और उसमें कानून की किसी कोड का कोई वर्डिक्ट आता है उसके दोई चीज़ें है जातो हम उस वर्डिक्टो मान लें जहां हमें पसंद रही है ठीक नहीं लगता है एपलेट कोड में जाकर हम उसका अपील करें और उपील में क्या होता है उसका इंतिजार करें तो कानूनी प्रक्रियाज जो देश में है उसके उपर कानूनी ढंग से ही कारे किया जा सकता है और ऐसा पहली बार नहीं हुआ है यहां हमारे हर्याना में कुछ पहले शयद यहां वी एक विदाइक को कि ऊपर ऐसा ही एक्षिन भी लिया गया था और ऐसा ही केस था परदीब चोदरी के और वो एक्सपेल भी हुए थे असेम्बली से लेकिन उनको राहत मिली अगली एपलेट कोड में उनको राहत मिली और राहत उस राहत के बाद फिर वो दौरा से चुनाब भी लड़ पाए और चुनाब लड़के वो बनके भी आए तो ऐसा नहीं कि दिस इस दा एंड आफ दा मेंटर का तो कोई भी अगर कानूनी परके रहा है उसको कानून के तहट ही देखना चाहिए और कानून की परक्रिया को राजनीती करन नहीं करना चाहिए एक सरकेंदर स्तर पे आप कॉंग्रेस की जो हालत हैं जिनों वो क्या लगता आपको अब आप देखिए इसमें मैं कहूं या ना कहूं कॉंग्रेस की स्थिती गंबीर रूप से कमज़र हुई और यह आज से नहीं हो रही है यह उन्नी सो मैं समझतों पुचासी से शुरू हुई जब कॉंग्रेस ने रिजिनल पार्टीज के साथ जाकर समीकरन बनाने शुरू किये उनके साथ मिलकर चुनाब लड़ने लगे तब से जहां जहां भी उन्होंने ऐसा किया वहां वहां से कॉंग्रेस खत्म होती गए कि उन्नी सो पचासी में जैललता के साथ मिलकर इन्होंने जामिलाडू में लड़ा जा उसके बाद कॉंग्रेस कभी तामिलाडू में वापस नहीं आजए इसी तरह से बिहार में इसी तरह से उत्तर परदेश में अब महराश्ट्र में और बड़ी बड़ी जितने परदेश यहां जहां पर यह एक्सपेरिमेंट हुआ है कॉंग्रस को अल्टी मेट ली डैसी मेट होना पड़ा है कमजोर होना पड़ा है और वहां पर उनकी जो होंध है जो उनकी प्रेजन्स जो है वो नगली जिर्वल हो गई है खतम होने वाले उत्तर परदेश में देखे कि क्या हु हुआ वहीं से तो एक तो यह कारन है दूसरा कारण जो है के जन जन के साथ जो संपर्क है कि जो किसी बाने में हुआ करता था आज वो संपर्क नहीं है है और तीसरा कारण वह यह है कि अगर हम यह मान के चलें कि सिर्फ हमी को ही राज करना है तो वही राज करने का अधिकार तो लोग देते हैं वो भले ही किसी पार्टी को दें Ultimately, people are the last blessing you can say it is the people who decide who is going to rule जी जी तो आपको लगता है कि Congress लोगों से दूर होती जा रही है Congress लोगों से दूर होती जा रही है मैंने कहें कि संपर्क जो है जी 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 जो कार्या करताओं का संपर्क होता है किसी पार्टी के वो संपर्क टूट चुका है कोई संपर्क ग्रास्रूट लेवल पे जो संपर्क होना चाहिए वो कार्या करतों का नहीं रहा है हर्याना की राजनीति में लंबे समय से सिक्रिये हैं हर्याना में मन्होर लाल जी लंबे समय से मुख्यमंत्री हैं ठाट से राज कर रहे हैं उनके कारेकाल को किस तरह से देखते हैं को नौ बरश पहले जब मुख्यमंत्री बने जी तो बहुत से जितने भी राजनितिक व्यक्ति थे उनके मन में था कि शायद ज्यादा देर नहीं रहेंगे इनको अनभब नहीं है कभी विधायक नहीं रहे कभी मंत्री नहीं रहे कभी मेंबर ऑपार्लिमेंट नहीं रहे ऐसी एक धारना बनी थी लेकिन अपनी मेहनस से अपनी दूरदर्शता से इसके बावजूद के कोई एक्स्पीरियंस नहीं था पिछले नौ बर्शों में हर्याना में एक अच्छी और परगों को इसका फाइदा हुआ है एक इमानदार व्यक्ति की चबी बनी है और ट्रांस्पेरेंसी इन जॉब्स जैसे कि हम नौकरियों में ट्रांस्पेरेंसी आई है लोग समझते हैं कि काबलियत के अन्वब से उनको नौकरियां मिलती है यह बहुत बड़ी अपलब्दी है कि एक विश्वाश करना किसी भी राजनेता को विश्वाश प्राप्त करना जरूरी है तभी उसकी इनिक्स जो है उसका राज करने का जो समय है वो लंबा मिलता है